हेलो दोस्तों, UP triple S C classes में आप लोगों का स्वागत है। मित्रों, आज मैं बहुत ही महत्वपूर्ण Agronomy से विश्व की कृषि, विश्व में कहाँ पे कौन सी खेती सबसे ज़्यादा होती है, किसकी उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, इसके बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो मैं लेकर आया हूँ। तो आप लोग पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो से आपकी परीक्षा में दो से तीन नंबर के क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। तो आप लोग बिल्कुल ध्यान से इस वीडियो को देखिए। प्रश्न नंबर फर्स्ट है कि विश्व के कृषि प्रदेशों का वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया था? तो डी हिटलसी जो थे, ये जो है विश्व के कृषि प्रदेशों का वर्गीकरण प्रस्तुत किए थे, डी हिटलसी। प्रश्न नंबर टू है कि विश्व के कुल धरातल क्षेत्रफल का कितना भाग कृषि कार्यों में लगा हुआ है? तो 11% कार्य जो क्षेत्रफल है मित्रों, यह जो है कृषि कार्य में लगा हुआ है। नेक्स्ट है प्रश्न की वान थ्यूनेन का सिद्धांत किस पर आधारित है? वान थ्यूनेन जो वैज्ञानिक थे, इन्होंने एक सिद्धांत दिया था, वह किस पे आधारित है? तो वो आपका तुलनात्मक लाभ पर आधारित है। वान थ्यूनेन का सिद्धांत तुलनात्मक लाभ पर आधारित है। प्रश्न नंबर चार है कि विश्व का सबसे बड़ा गेहूं निर्यातक देश कौन सा है? तो अर्जेंटीना है मित्रों। विश्व का सबसे बड़ा गेहूं निर्यातक देश कौन सा है? तो अर्जेंटीना है। नेक्स्ट प्रश्न है कि गेहूं की फसल के लिए आदर्श तापमान कितना होता है? तो 15 से 20 डिग्री सेल्सियस जो होता है, ये गेहूं के लिए आदर्श तापमान होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि नील नदी के डेल्टा क्षेत्र में सर्दी के मौसम में कौन सी फसल उगाई जाती है? तो गेहूं की फसल उगाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि गेहूं की कृषि से संबंधित है, गेहूं कृषि से की संबंधित है तो स्टेपी से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि गेहूं की खेती के लिए कौन सी जलवायु सबसे उपयुक्त है? तो समशीतोष्ण जलवायु जो होता है मित्रों, ये गेहूं के लिए सबसे उपयुक्त जलवायु मानी गई है। नेक्स्ट प्रश्न है कि उत्तरी गोल गोरला संसार का कितने प्रतिशत गेहूं खाता है? तो 90% गेहूं जो है उत्तरी गोरला उगाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि इटली में चावल के लिए कौन सी नदी घाटी प्रसिद्ध है? तो पो नदी घाटी जो है प्रसिद्ध है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि गेहूँ की खेती किस मृदा से संबंधित होती है? तो चेरनोजम से संबंधित होती है मित्रों। गेहूँ की खेती किस मृदा से संबंधित होती है? चेरनोजम से। नेक्स्ट प्रश्न है कि किल, किस फसल को जल भराव की आवश्यकता होती है? तो जल भराव का मतलब पानी की अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है, पानी खेत में भरा रहे तो वो आपका चावल की खेती है, जिसको धान की खेती भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि धान की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त है? चिकनी मिट्टी। क्यों? क्योंकि चिकनी मिट्टी में ज़्यादा समय तक पानी जो है रुक सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है मित्रों कि मक्का की पेटी विश्व में कहाँ पाई जाती है? तो मक्का की पेटी विश्व में अमेरिका में पाई जाती है मित्रों। नेक्स्ट है कि सर्वप्रथम मक्का की खेती कहाँ की गई थी? तो मध्य अमेरिका में की गई थी। किस द्वीप में गन्ने की खेती उत्तम होती है? तो हवाई द्वीप में मित्रों गन्ने की खेती उत्तम होती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि चाय निर्यात के क्षेत्र में कौन सा देश सबसे आगे है? तो केन्या देश जो है सबसे आगे है मित्रों। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व प्रसिद्ध उलंग किस्म की चाय किस देश में पैदा होती है? तो ये ताइवान में पैदा होती है। यारवा क्या है मित्रों? तो ये पराग्वे में एक चाय सदृश साड़ी है। नेक्स्ट प्रश्न है कि चाय की खेती के लिए उपयुक्त जलवायु कौन सी है? तो मानसूनी जलवायु उपयुक्त है। नेक्स्ट प्रश्न है कि फजेंडा क्या है? तो कहवा के बागान है मित्रों। नेक्स्ट है कॉफी का उत्पादन विश्व में सबसे अधिक कौन सा देश करता है? तो ब्राजील करता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व में कपास की खेती सबसे अधिक कहाँ पे की जाती है? तो चीन में की जाती है मित्रों। विश्व में सबसे बड़ा रबड़ उत्पादक देश कौन सा है? तो थाईलैंड है। नेक्स्ट है कि दुग्ध उत्पादन में विश्व में विश्व का प्रथम स्थान, प्रथम देश का स्थान तो वो भारत है। भारत का प्रथम स्थान है दुग्ध उत्पादन में। नेक्स्ट प्रश्न है, जूट उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो पहला स्थान है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न है मित्रों कि महानगरों के बाहरी भाग में की जाने वाली फलों, फूलों तथा सब्जियों की गहन कृषि को क्या कहते हैं? तो बाजार कृषि कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि सबसे अधिक सघन खेती कहाँ प्रचलित है? तो जापान में प्रचलित है मित्रों। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व में बागानी कृषि का विकास कहाँ हुआ? तो दक्षिणी पूर्वी एशिया में हुआ है मित्रों। नेक्स्ट प्रश्न है कि स्थानांतरणशील कृषि का शुभारंभ कहाँ हुआ? तो थाईलैंड में। स्थानांतरणशील मतलब कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होते रहना, स्थानांतरणशील हो गया।
नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत किसका सर्वश्रेष्ठ उत्पादक एवं उपभोक्ता है? चाय का। नेक्स्ट है, भारतीय कपास किस किस्म की होती है? तो छोटे रेशों वाली होती है मित्रों। नेक्स्ट है कि विश्व में सबसे अधिक जूट उत्पादक क्षेत्र कौन सा करता है? तो गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टाई जो मैदान है, ये सबसे अधिक जूट उत्पादक क्षेत्र है। नेक्स्ट है मित्रों कि रेशम उत्पादन हेतु व्यापारिक स्तर पर रेशम के कीड़ों को पालना क्या कहलाता है? तो सेरीकल्चर कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि जमीन पर फैलने वाली सब्जियों की व्यापारिक कृषि को क्या कहते हैं? तो ओलेरीकल्चर कहते हैं। नेक्स्ट है कि विषुवतीय प्रदेशों में कपास की खेती क्यों नहीं की जाती? तो अधिक वर्षा के कारण नहीं की जाती है। नेक्स्ट है मित्रों, कृषि किस प्रकार का मानवीय आर्थिक प्रक्रिया है? तो प्राथमिक क्रिया है। नेक्स्ट है प्रश्न कि विश्व में सबसे उत्तम स्वाद वाला कहवा किसे माना जाता है? तो मोचा कहवा को माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, जैतून की कृषि किस देश में की जाती है? तो फ्रांस में की जाती है मित्रों। नेक्स्ट प्रश्न है कि मिश्रित कृषि क्या है? तो एक ही फार्म पर फसल उत्पादन एवं पशुपालन जो करते हैं तो उसे मिश्रित खेती कहते हैं, मिश्रित कृषि कहते हैं। गहन कृषि किस क्षेत्र से संबंधित है? तो कनाडा से संबंधित है। ट्रंक फार्मिंग का दूसरा नाम है तो विपणन बागवानी है। मानव निर्मित धान्य है तो ट्रिटिकल है मित्रों। एसमाउनी किसकी प्रजाति है? तो कपास की प्रजाति है। एसमाउनी जो है कपास की प्रजाति है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व में, विश्व के लावा निर्मित मैदानों में कौन सी फसल सर्वाधिक उगाई जाती है? तो कपास, क्योंकि लावा निर्मित जो मैदान है मित्रों वो काली मिट्टी का निर्माण करते हैं और काली मिट्टी जो है कपास के लिए अच्छा माना गया है। तो ये रहे मित्रों आपके वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे। मित्रों वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा और अपने सभी मित्रों को शेयर करिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much, thanks for watching my video.